दिख रहे हैं। जिस मोटे अनाज को कभी दोयम नजर से देखा जाता था, वो भी आज भारत का ब्रांड बन रहा है। साथियों, वन धन योजना हो, वनोपज को एमएसपी के दायरे में लाना हो, या बैंकों की संगठन शक्ति को नई ऊर्जा।
नमस्कार, मैं हूँ धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news india. करोड़ों रुपए खर्च करने के बाद में भी मोदी की रैलियों में भीड़ नहीं आ रही है, लोग नहीं आ रहे हैं और जो लोग आ रहे हैं मोदी का भाषण शुरू होते ही वो वापसी चले जा रहे हैं। ये सच्चाई है। एक वीडियो पोस्ट की है, एनडीटीवी की रिपोर्टर है, उन्होंने वीडियो पोस्ट की है, वो वीडियो आपको दिखाएँगे और उस वीडियो को पोस्ट करने के बाद में एनडीटीवी के पत्रकार के ऊपर कैसे भक्त मंडली टूट पड़ी और फिर कैसे जो है वो माफी मांगते हुए वापस जाना पड़ा, वो आपको दिखाएँगे। और इसी रैली के लिए जिसमें ये खाली कुर्सियाँ नजर आ रही हैं, इसी रैली के लिए बीजेपी की सरकार ने करोड़ों रुपए खर्च कर दिए थे। पहले एक खबर देख लीजिए, दो दिन पहले भी हमने आपको खबर दिखाई थी, उसके बाद पूरी वीडियो आपको दिखाते हैं। जनसत्ता की खबर है, जनसत्ता की खबर आप देखिए, पीएम मोदी की चार घंटे की, चार घंटे की रैली के लिए तेईस करोड़ रुपए खर्च करेगी मध्य प्रदेश की सरकार। लोगों को जुटाने के लिए तेरह करोड़ रुपए लगेंगे। तेरह करोड़ रुपए जो है लोगों को जुटाने के लिए, लाने के लिए, ले जाने के लिए, खिलाने के लिए, पिलाने के लिए वो खर्च किए गए, लेकिन आखिरकार लोग आए नहीं और जो लोग आए थे वो भी मोदी जी का चेहरा देखते ही चलते बने। पहले आप वीडियो देखिए किस तरह से जो है ये सब कुछ हुआ है। ये अनुराग तिवारी ने जो है ट्वीट किया है, अनुराग तिवारी का ट्वीट आप देख लीजिए। बीजेपी का दावा था ढाई लाख आदिवासी परम में मोदी जी का भाषण सुनने जुटे हैं, लेकिन उनके भाषण के वक्त ये खाली कुर्सियाँ बताती है कि शायद दावा पूरा ना हो सके। ये खाली कुर्सियाँ जो है पड़ी रह गई। वीडियो आप देखिए।
दिख रहे हैं। जिस मोटे अनाज को कभी दोयम नजर से देखा जाता था, वो भी आज भारत का ब्रांड बन रहा है। साथियों, वन धन योजना हो, वनोपज को एमएसपी के दायरे में लाना हो, या बैंकों की संगठन शक्ति को नई ऊर्जा।
अनुराग तिवारी ने जैसे ही वीडियो पोस्ट की, भक्त मंडली उनके ऊपर टूट पड़ी कि ये फर्जी वो चला रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो। दरअसल क्या हुआ था कि अनुराग तिवारी का अकाउंट कुछ दिन पहले सस्पेंड हो गया था और अब जो है भक्त मंडली इसको लेकर के कह रही है कि इसी के फेक न्यूज के चलते किया गया था। ये देखिए, अतुल के नाम से ट्विटर यूजर है, उन्होंने कहा कि फेक न्यूज के चलते आपका अकाउंट चला गया था। अब अनुराग तिवारी ने इसको रिप्लाई किया, जी कौन सी बता देंगे, मतलब फेक न्यूज कौन सी है वो बता देंगे, शुक्रिया आपने मुझ जैसे तुच्छ इंसान पर इतनी ऊर्जा खपाने के लिए। तो कह रहे हैं कि मेरे जैसे छोटे इंसान पर आप इतनी ऊर्जा वेस्ट मत करिए, अपने बहुत सारे काम उसमें लग जाइए। अब इसके चलते जो है फिर एक अतुल ने एक और ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि भाषण चलते वक्त का, भाषण चलते वक्त का खाली चेयर का वीडियो दिखावे प्लीज, आप अच्छे व्यक्ति हैं, मैंने कोई व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं की है। ये यहाँ पर जो है कह रहे हैं कि आप तो अच्छे व्यक्ति हैं, मतलब डर गए यहाँ पर ये, और कह रहे हैं कि अच्छे व्यक्ति है, मैंने आप पर कोई टिप्पणी नहीं की, वो वीडियो दिखाई जिसमें भाषण चल रहा हो। इस पर इन्होंने कहा जी खाली कुर्सी हकीकत है, मेरी मौजूदगी थी वहां पर, किसी को बढ़ाना गिराना फितरत नहीं है, लेकिन सच ना लिखूं ऐसा किसी का भय नहीं है, किसी से डरता नहीं हूं, जो सच है वो तो आपके सामने रख रहा हूं, किसी को बढ़ाना गिराना मेरा काम नहीं है। इसके बाद में अतुल ने एक और ट्वीट किया, भाषण तीन बजे था, हालांकि तीन भी नहीं लिख पा रहे हैं, बताइए, भाषण तीन बजे था, वीडियो ये भी गलत है, सवेरे का दिखा रहे हो शायद, ये इन्होंने कहा कि भाषण तो दोपहर तीन बजे का था और वीडियो आप सुबह का दिखा रहे हैं। इसके बाद में अनुराग ने एक और ट्वीट किया, आप दोबारा देखें परम जी की आवाज सुन पाएंगे, वो मंच से भाषण दे रहे हैं। फिर इसके बाद में अतुल ने कहा कि फिर तो 2024 बीजेपी के लिए आसान नहीं है, और ये कहते हुए फिर ये यहां से विदा ले गए। अब आप बताइए कि कैसे जो है वो हाल हुआ है। ये देखिए आप इसको लेकर के श्रीनिवास हैं, श्रीनिवास जी ने लिखा है कि मोदी जी की भोपाल में उमड़ी, भोपाल रैली में उमड़ी खाली कुर्सियों की भारी भीड़, खाली कुर्सियों की भारी भीड़ जो है वो मोदी जी की भोपाल की रैली में आ गई। अब देखिए किस तरह से इसी रैली को लेकर के करोड़ों रुपए खर्च किए गए थे। जानकारी, जनसत्ता की खबर है, दो दिन पहले की खबर है, इसी रैली को लेकर के पैसा खर्च किया गया था। जानकारी के मुताबिक 12 करोड़ रुपए लोगों को लाने ले जाने और भोजन और रुकने के इंतजाम के लिए लगाए गए। लोगों के रुकने के लिए पांच डोम बनाए जा रहे हैं, इनमें सजावट और प्रचार में कुल 9 करोड़ रुपए खर्च होंगे। बता देंगे, बता दें कि राज्य में सैंतालीस और सब कुछ जो है ये सीटों के लिए हो रहा है, आदिवासी सीटों को पाने के लिए हो रहा है। सैंतालीस विधानसभा की जनजातीय सीटें हैं। साल 2008 में भाजपा ने उनतीस सीट पर जीत दर्ज की थी। 2013 में यह आंकड़ा बढ़कर 31 हो गया, लेकिन 2018 में फिर से भाजपा 16 पर सिमट गई। तो भाजपा जब आधे में आई तो भाजपा ने पूरा जोर लगाया, लेकिन लोग नहीं आए। यह सच्चाई है। अब देखिए किस तरह से जो है ये सारा काम हो रहा है, जिसको लेकर के बिरसा मुंडा जो कि आदिवासियों के महानायक हैं, उनको लेकर के रैली रखी गई थी, लेकिन उन्हीं का अपमान कर दिया। ये तस्वीर आप देखिए, इस तस्वीर में नरेंद्र मोदी, इस तस्वीर में नरेंद्र मोदी जी, नरेंद्र मोदी जी इस तस्वीर में जो है वो बड़े नजर आ रहे हैं, जबकि बिरसा मुंडा को छोटा कर दिया गया। आप बताइए फिर ये कैसा अपमान, कैसा सम्मान, ये तो सीधा सीधा अपमान है। यहां पर आप उन्हीं के सम्मान में रैली कर रहे हैं और उन्हीं को छोटा दिखा दे रहे हैं। ऐसे ही जो है अयोध्या के अंदर जब ये भूमि पूजन के लिए गए थे तब ये तस्वीर भी खूब वायरल हुई थी। यहां पर राम जी को उंगली पकड़ करके छोड़ के आ रहे हैं। ये बताइए कैसे मोदी जी मतलब भगवान से बड़े, मोदी जी मतलब महानायकों से बड़े, मोदी जी मतलब सबसे बड़े। ये है बीजेपी की असली जो है पूरा जो उनकी चौपाई कहें तो यही चौपाई है। अब देखिए किस तरह से सब कुछ हुआ है। जिन आदिवासी के नाम पर ये सब कुछ हो रहा है वो उन आदिवासियों को कितना सम्मान दिया जा रहा है वो आपको दिखाएंगे। लेकिन उससे पहले आप ये देखिए, ये जो हबीबगंज हबीबगंज का जो रेलवे स्टेशन की बिल्डिंग आप देख रहे हैं, ये हबीबगंज का रेलवे स्टेशन बदल करके जो है वो कमलापति के नाम पर कर दिया गया। ये बताइए, आप कोई नया स्टेशन बनाते, नई बिल्डिंग बनाते, नया कोई अस्पताल बनाते, नया कोई स्कूल कॉलेज बनाते, उसके नाम पर कर देते, लेकिन पुराना नाम बदल करके अपना नाम लगा दिया, बोला हमने आदिवासियों का सम्मान कर दिया। लेकिन अनुराग तिवारी जो कि एनडीटीवी की रिपोर्टर है, जिनकी वीडियो आपने देखी है, उन्होंने जो है इसकी भी पोल खोल दी। इन्होंने एक स्टोरी की है, ये देखिए आप, जर्जर हालत में है रानी कमलापति का महल, जिनकी याद में रखा जाएगा हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम। तो बताइए, जिसके याद में जो है हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम रखा जा रहा है, उसका जो असली महल है वो जर्जर पड़ा हुआ है। ये बिल्डिंग आप देख रहे हैं, एक तरफ जो है रेलवे स्टेशन पे पोस्टर चिपकाए जा रहे हैं नए नाम वाले, बिल्डिंग पोस्टर सब कुछ वही है। वो यहां तक कि रेलवे की जो लोहे की पत्तियां हैं वो भी नहीं बदली, उनके ऊपर केवल पोस्टर चिपका दिए, जो पचास पचास रुपए में सौ सौ रुपए में प्रिंटिंग करवाया वो चिपका दिया। कितना सस्ता काम कर रहे हैं, कितना सस्ता काम, कम पैसे में इतना ज्यादा मुनाफा, कम पैसे में इतनी ज्यादा ब्रांडिंग, कम पैसे में इतना ज्यादा प्रचार, ये केवल बीजेपी कर सकती है। मोदी जी इसके लिए जो है, मोदी है तो मुमकिन है वो इसीलिए शायद कहा गया। लेकिन अब यहां पर आप देखिए, एक तरफ जो है वो रानी का महल कितना जर्जर है। अच्छा होता कि कम से कम उस महल को अच्छा भव्य बनाया जाता, जैसा वो था उसी को जो है पुरातत्व विभाग से दोबारा से बनवाया जाता, कोई म्यूजियम बनाते, लोग वहां पर देखने के लिए आते। लेकिन यहां पर क्या हो रहा, यहां पर तो बकरियां चर रही होंगी, यहां पर तो गाय चरने के लिए आती होंगी, यहां पर तो कुत्ते आते होंगे, और शायद ऐसा हो कि वहां पर कोई घुस ही नहीं पाता हो, यह भी हो सकता है। तो ये सब कुछ है। अब देखिए, जिन आदिवासियों को लेकर के सब कुछ कहा जा रहा है, वो देखिए हंसराज मीणा ने ट्वीट किया है। हंसराज मीणा का ये ट्वीट 15 नवंबर का ही ट्वीट है, पुराना ट्वीट नहीं है। इसमें उन्होंने लिखा है, मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार शर्म करो, जनजातीय चयनित शिक्षकों को नियुक्ति दो। तो जनजातीय जो चयनित किए गए शिक्षक उनको नियुक्ति नहीं दे रही है, या अखबार में भी छपा है आप, जनजाति स्कूलों में शिक्षकों को नियुक्ति नहीं दे रहे हैं अफसर। तो यहां पर शिवराज सिंह की डबल इंजन की सरकार जो है वो आदिवासियों को नियुक्ति नहीं दे रही है, लेकिन दूसरी तरफ कह रही है कि हम आदिवासियों का सम्मान कर रहे हैं। और देखिए जगह जगह पर लोग जो है वो इसी को लेकर के प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो सच्चाई क्या है, वो सच्चाई फाड़ करके बाहर आ रही है। लेकिन जरूरत है एनडीटीवी जैसे दो चार और संस्थान हो और कई सारे रिपोर्टर हो, ताकि ये सच्चाई जो खुल करके सामने आ सके। क्योंकि गोदी मीडिया के जितने भी वहां पर नामचीन पत्रकार गए होंगे, वो मोदी जी का चेहरा केवल दिखाते रहे होंगे, और आगे आगे जो विद्यार्थी परिषद के लड़के बैठते हैं, जो मोदी जी मोदी जी मोदी जी मोदी करते हैं, वो केवल दिखाए जाते हैं। पीछे क्या हो रहा है वो किसी को नहीं दिखाया जाता, लोग कैसे चले गए वो नहीं दिखाया जाता। जिसके नाम पर रेलवे स्टेशन बन रहा है, जिसके नाम पर बदला गया रेलवे स्टेशन को, उसके हालात क्या है वो कोई नहीं दिखाता। बहरहाल बड़ी खबर है, महत्वपूर्ण खबर है, कई सारी जानकारियां इस खबर में है, इसलिए इस वीडियो को ज्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को सच्चाई पता चले, लोगों तक सही जानकारी पहुंचे। इस खबर को लेकर, इस वीडियो को लेकर आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india subscribe करें, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाएं ताकि जैसे वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।
चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।